तोस्तो मैं आपका दोग डोक्टर विपिंकुमार आपका अपनी चैनल में स्वागत करता हूँ दोस्तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे लिंग की लंबाई वे मोटाई बढ़ाने के विशेबर दोस्तो काफी लोग हमें डेली कोल करते हैं और बोलते हैं कि हमें पाराहे हैं जिसके कारण उनको काफी समश्यावं करना पड़ रहा है है और वे बोलते हैं कि आप हमें बता दीजिए कि को qui delayed nose का हम इस्तमाल कर सकते हैं या नहीं है आब GC9 के इस्तमाल कर सकते हैं और उनके काफी अच्छे रिजल्ट भी मिलते हैं दोस्तो आज इसी वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे घ्रेलून नुसके की जिसको आप यदि अपने यहां पर घर पर बना सकते हैं किसी से भी बनवा सकते हैं तो आपको इसके काफी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे टाइम नाइट फोल या फिर कोई गंभीर बिमारी है और आपको काफी समय हो चुका है और काफी दवाईया कर चुके हैं और इनके आपको रिजल्ट नहीं मिल पा रहे हैं जिनके कारण आप अपने पार्टनर को संतुष्ट नहीं कर पाते या फिर आप अपने आपको साधी के लि योग ये नहीं मानते तो आज जो मैं ये नुस्खे बताने जा रहा हूं यदि आप इनको इस्तमाल करते हैं तो आप अपनी वहवाईक जीवन या फिर आप साधी के लिए बिल्कुल तयार रहेंगे दोस्तो सबसे पहले जो आपको लेना है वो लेना है अस्वगंधा का तेल दोस्तो ये आपको पंसारी के यहाँ पर मिल जाएगा इसके लिए आपको अच्छे पंसारी से ये तेल लेना है और इसी के साथ साथ आपको तिल का तेल लेना है इसके बाद आपको इसमें लेने हैं खरातीन कैच्छवे दोस्तो ये सूखे हुए कैच्छवे को इरानी भासा में खरातीन बोलते हैं और ये आपको बीस से पचास गिराम की मात्रा में लेने हैं और आपको जो तेल लेना है वो भी बीस बीस एमेल लेना है असुगंधा का भी और तिल का भी और इसके बाद आपको लेने हैं रोगन बेजा मुर्ग या फिर आप रोगन बेजा मुर्ग की जंगे अंडे जो होते हैं देसी अंडो की जर्दी जो आप जर्दी ले सकते हैं या फिर अंडो की देसी ही होने चाहिए उनकी आप जो छिलका रहता है उपर का हाड़ वाला वो ले सकते हैं, दोस्तों इनको जो आप खराती लाए हैं और जो आपने अंडो के उपर का छिलका लिया है, इनको अच्छी तरीके से बिल्कुल बारी करके उसको कपड़े में छान लीजिए, बरीक से बरीक, जब वो बरीक से बरीक हो जाएगा, तो आपको जो ओयन लिया है आपने चाह, असुगंधा का ओयल और तिल का ओयल, दोस्तों इन दोनों ओयल को हलकी हलकी आँच पर उस चूरन में पका लिजिए, और इसके बाद आप इसका जो पकाने का टाइम पिरियाड है, वो है जब तक ये काली ना हो जाए, जो दवाई इसमें है, ये फुक ना जा और इसकी आपको दस बून लेनी है, और इसकी आपको अपने पैनिस पर मसाज करनी है, जिससे आपके लिंग के साइज में बढ़ावा हो सके, दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो, तो वीडियो को लाइक, सेर, सब्सक्राइब